दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ओलम्पी के स्पेशल में खेल संबंधित जो कि माना पटेल के बाड़े में हैं माना पटेल टोक्यो ओलम्पीक 2021 के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला और केवल तीसरी तेराख बन गई है माना पटेल के अलावा सिरीहडी नट राज और साजन परकास ने भी ओलम्पीक के लिए क्वालिफाई किया है वह अहमदाबाद की 21 वर्षिय बैक स्ट्रोक तेराख है जिन्होंने राष्ट्रिये खेलो में 50 मीटर बैक स्ट्रोक और 200 मीटर बैक स्ट्रोक में स्वर्न पदक जीते हैं उन्होंने साचिवे राष्ट्रीये स्कूल खेलो जो की 2015 में हुआ था उन्होंने 100 मीटर बैक स्ट्रोक में भी स्वर्न पदक जीता था और बैक स्ट्रोक में राष्ट्रिये रिकोर्ड तोड़ा था उन्हें 2015 में ओलम्पिक गोल्ड क्वेस्ट के लिए चुना गया था 2018 में उन्होंने बहतरवी सिनियर नेशनल एक्वाटिक चैंपियन्सिप में तीन स्वर्ण पदक हासिल किये बात करते हैं माना पटेल जी के बारे में माना पटेल जी का जन्म 18 मार्च 2000 को हुआ था वे गुजरात की एक बैक स्ट्रोक तैराग है 13 साल की उम्ड में उन्होंने हैदराबाद में 40 वी जुनियर नेशनल एक्वाटिक चैंपियन्सिप में 200 मीटर बैक स्ट्रोक में 2 मिनट 13.41 सेकेंड का समय निकाला था 2019 में उन्होंने 10 वी एसी आई आयू समू चैंपियन्सिप बैंगलोर में 6 पदक, 1 स्वर्ण, 4 रजत, 1 कांच से जीते यह इवेंट 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 तक जापान के टोक्यो में आयोजित किये जाएंगे मून रूप से यह 24 जुलाई से 9 अगस 2020 तक निर्धारित किया गया था लेकिन COVID-19 महामारी के बीच इसे पहली बार अस्थागित और पुनर निर्धारित किया गया टोक्यो दो बार गिरिश्न कालिन खेलो की मेज़बानी करने वाला इस्याका पहला सहर बंगया जुलाई बंगया